दोतों आज का जो हमारा वीडियो है वो एक प्रिंटर को लेकर हैं यहां दोस्तों काफी दिनों बाद हम फिर से आज बात करने वाले हैं एक बिजनेस प्रिंटर के बारे में अच्छा आपको कुछ मेरे सेटप में थोड़ा सा चेंज लग रहा होगा जैसे कि यहां पर यह ब बहुत बाया हूं और बहुत जल्द ही इसका यूच होने वाला है तो चलिए आज का वीडियो है वह स्टार्ट करते हैं आज 2 आलिए और उसकी क्या है इसका प्राइज और क्या है इसका प्राइज एक टॉपिक के बारे में बात करेंगे इसलिए वीडियो को एंड तक जोरू देखे करें चलिए वीडियो को शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों मेरे नाम है देवांग आप देखे हैं Mr. Creative देवांग दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एप्शन ब्राइंड के प्रिंटर के बारे में जिसका नाम है एप्शन एको टैंक एल 32 ऑल इन वन प्रिंटर यहां पर यह एफोर प्रिंटर आपको देखने को मिलेगा बहुत ही कमाल के फीचर्स के साथ यह प्रिंटर अबलेबल है चलिए शुरू करते हैं इसके बैसे कौन कौन से दिए गये तो इसमें दिया गया है आपको प्रिंट स्काइन और उना function यह बहुत ही कमाल यह और बैस्ट क्वालिटी देता है जो किरिदिने में सच्छे मरता इसका जो print resolution है बहुत जदा high print resolution है जिससे कमाल की photography आप कर सकते हैं इसमें spill free और error free refilling का option दिया गया है यानि आप बिना किसी यानि without परिशानी के आप इसमें ink खुद से refill कर सकते हैं borderless printing आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है यानि up to a4 size तक के paper को अगर आप प्रिंट कर सकते हैं या फिर a4 size तक के photo को print करते हैं तो आपको यहाँ पर borderless printing का option देखने को मिल जाता है दोस्तों अगर हम बात करें इसमें अगर ink capacity की यहाँ पर आपको 4 ink tank की technology देखने को मिल जाएगी जो की है black, cyan, magenta और yellow यहाँ दोस्तों ब्लैक, cyan, magenta और yellow आपको ink की colors हैं वो देखने को मिल जाएगे जिन में से जो black है वो आपको 1500 page की capacity देगा और color आपको 7500 pages की capacity दिखाने बाला है जो की capacity यहाँ पर बहुत ज़्यदा high level की दी जाती है पेपर tray capacity की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप input tray जो इसकी है उसमें आप 100 sheets रख सकते हैं जो 100 paper आप रख सकते हैं input tray में और output tray की capacity है वो 30 sheets की है यानि 30 pages की output capacity इसकी दी गई है दोस्तों हम इसके price की भी जल्द बात करेंगे लेकिन उससे पहले हम बात करते हैं इसको buy करने पे आपको warranty कितनी मिलती है तो इसको जब आप बाय करते हैं तो आपको one year की warranty मिलती है और साथ में 30,000 print की भी warranty मिलती है तो आपके एक साल पहला पूरा हो जाए या फिर पहले आ नेक्ट वीडियो में जिसमें हम आपको इसमें detailed वीडियो जो इसकी बनाएंगे उसमें लेकिन इसमें हम बताते हैं आपको कि एक सट इंक बॉटल फ्री मिलेगा जोकि ultra high capacity के साथ आता है अब दोस्तों हम बात करते हैं में में मुद्दे के प्रिंट स्प्रिंट की जिसके क इक चाही को यй को मिली जाती है और 140 लोजापको अपको २ोजल्स आपको ब्लैक की देखने को मिल जाती है नोजल्स की संक्या ठीक टाक है यहां और हम प्रिंट रलाज्योड करती бол deeper इंपर्टन रोल प्ले करती है यहां पर प्रिंट रिजुलिशन तो आपको यहां पर 5760 इंटू 1440 TPI का प्रिंट रिजुलिशन हाइप प्रिंट रिजुलिशन देखने को मिल जाता है जो कि आपको एक Mini Photo Studio Mini Photo Lab बनाने में काफी मदद करेगा बात करें अगर हम इसके Print Speed की तो यहां पर अगर आप 4 x 6 size के फोटो को प्रिंट करते हैं तो आपको लगेंगे 69 seconds यानि 69 सेकेंड में approximately 69 सेकेंड के आज पास आपका जो प्रिंटर है वो आप 4 x 6 size के फोटो को प्रिंट करके दे देगा जो कि हाई क्वालिटी में प्रिंटिंग दिखाई जाती है बात करेंगा नॉर्मल फोटो प्रिंटी की यहां पर आपको एफोर साइज के अगर आप ब्लैक और वाइट पेपर में प्रिंट करते हैं तो यहां पर आपको 33 करने के बाद इसको उन करते हैं इंस्टॉल करते हैं उसके बाद यहां पर यहां पर कोई वाई-फाई का option नहीं दिया गया है यहां पर आउट्र डिपलेक्स प्रिंटिंग नहीं दिगए है यहां पर two-sided printing नहीं द गई है दोस्तों main point अगर हम बात कर लें कि वाई-फाई नहीं है फिर भी आप इसे अपने मोबाइल से कैसे यूज कर सकते हैं तो आप मेरी ये वाली वीडियो ज़रूर देख लेजिएगा आपको पता जाएगे किस तरीके से आप मोबाइल से इसको यूज कर सकते हैं और यहीं नहीं कोई भी आपके पास नौर्मेर प्रिंटर है आप उसको भी बिना वाइफ प्रिंटर के लिए करके एप्सन एको टैंक अल 32 जो प्रिंटर है वह आपको प्राइज में किस रेंज तक आने वाला है तो आपको मातr 14,000 रुपए का मिलने वाला है जो इसकी डिटेल्र वीडियो आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप इसको कहां से बाए करें कह इसकी depth में detail क्या है यानि कितनी और मैं एकदम final सा आपको clear करके बता दूँगा कि आपको यह printer कहां के लिए बाय करना चाहिए और कहां के लिए नहीं बाय करना चाहिए तो उस वीडियो को देखने के लिए आप प्लीज मिस्टर कृटिव देवाइंग चैनल को अगर वीडियो से कुछ भी लाब मिला हो कुछ भी आपको अच्छा फील लगा हो तो आप लीज वीडियो को like करना मत भूलीगा चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में सब्सक्राइब करना बिल्कुल मैं भूलीगा लाइक कर दीजिए मेरी होसले के लिए और कमेंट कीजी अगर आपको कोई भी सवाल या फिर कोई सुझाओ हो या फिर आपको किसी भी प्रिंटर के बारे में जानना हो कहां से बाय करना है ये पूछना ह अधर्वाइस कोई भी सवाल हो आप कमेंट कर सकते हैं जाए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में मसायदार बिजनस आइडिया प्रिंटर टॉपिक के साथ या फिर किसी अन्य नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए जैहिंद जैभारत